आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें हमारी वीडियो पहले आप तक पहुँचे घंटी जरूर दबाए हाई वेलकम टो अनी ब्यूटी आज हम आपको दिखाएंगे बिटामिन सी का फेशल यह और स्किन टाइप है यह और फेशल से थोड़ा सा डिफरेंट है चलिए दिखाते हैं स्टेप वाइज स्टेप इसको किस तरीके से करते हैं ब्लॉसम कोच़ड का विटामिन सी लाइटनिंग फेशल इसमें जो धूब में बैटने से फेश पे दाग बढ़ जाते हैं वो भी दूर होते हैं और जो पैची स्कीन होती है उसे इक्वल टोन में लाता है इसके अंदर 6 स्टेप हैं पहला स्टेप है इसका क्लिंजर जल जो हमें 7-8 मिनट तक फेश पे मसाज करके दैन उसको फेशल टीशू से रब कर देंगे फिर है इसका second vitamin C gel जो face पे 7-8 मिनट तक रखना है और उसके बाद सूखे हातों से मसाज करते हुए skin में मर्च हो जाए और उसके बाद इसे पहुँच दीजिए तीसरा step है इसका ampules ये है एक glow करने के लिए ampule होता है जिसे हम skin में 5-5 मिनट पे 2 बार apply करेंगे face पे और जब ये सूख जाए इसे rub ना करके इस पे हम इसका step number 4 करेंगे जिसे कहते हैं massage gel vitamin C massage gel इसको 2 हिस्टों में करना है 7-7 मिनट में 2 round करने है 2 round करने के बाद हम face को rub करके उसके blackets निकालने के बाद इसके उपर vitamin C face mask रखेंगे जो एक ball में उंगल से घोल के अच्छे से और इसके अंदर एक strict दी हुई है उसके द्वारा face पे लगाएंगे और आँखों पे और lips पे आप cotton रख सकते हैं उसके बाद face pack उतारने के बाद इसका लगाएंगे vitamin C gel जो आप face पे spray करेंगे दो से तीन बार और उसको ऐसे ही छोड़ देंगे ये बाद में भी आप रात में यूज कर सकते हैं face के लिए इसको all type skin पे हम दे सकते हैं पहला step है इसका cleanser gel पहले हम cleanser से face clean करेंगे फेस और गरदन पे अच्छे से apply करें करूं अब क्लिंजर को फेशल टीशू से रब करें फिर है इसका सेकंड विटामिन सी जेल जिसे फेश पे लगाके पांच से साथ मिनट तक छोड़ेंगे अच्छा से फेश और गर्दन पे लगाएं और साथ मिनट बाद सूखे हातों से इसको मसाज़ करें सूखे हातों से मसाज़ करते हुए स्कीन में मर्च हो जाए और उसके बाद इसे पहुंच दीजी अब ये स्कीन में अच्छा से मर्च हो गया है तीसरा स्टेप है इसका एमप्यूल्स ये है एक ग्लो करने के लिए एमप्यूल होता है जिसे हम स्किन में 5-5 मिनट पे दो बार अपलाई करेंगे फेस पे फिंगर के दोवारा पूरे फेस पे लगाएं जब ये अच्छे से सूख जाए उसके पाद इसी पे मसाज अपलाई करें अब ये पूरी तरह से एमप्यूल सूख गया है अब हम चार नंबर विटामिंग सी मसाज जेल करेंगे इसके दो रौंड करें साथ-साथ मिनट के 14-15 मिनट तक मसाज करें अच्छे से फेस पे और गले पे अपलाई करें अब हमारा 15 मिनट हो गए है अच्छे से ब्लैकेट और वाइट रिमूव करें ब्लैकेट निकालने के बाद इसको फेशल टीशू से साथ करें अब इसका हम लगाएंगे अब इसका हम लगाएंगे स्टेप नमबर फाइफ विटामिन सी मास्क और उसमें यह फेस पेक डालें और पानी दीरे दीरे डालके फेस पेक त्यार करें इसे जल्दी जल्दी गोलें ताकि इसकी गुटलियां ना बनें अब यह बनके तयार हो गया है किट में इसके साथ इसमें यह स्पून दिये हैं इसके साहता से आप फेस पे लगाएंगे और आखों पे आप कोटन रख सकते हैं यह हमारे फेस को टाइटनिंग भी देगा और लाइटनिंग भी देगा इसको सूखने के लिए 15 से 20 मिंट लगेंगे अब इसे 15 मिंट के लिए छोड़ दें 15 मिंट के अंदर यह सूखके एकदम टाइट हो गया है अब इसको दीरे दीरे ऊपर से उतारना शुरू करें हुआ हुआ है पेस्टिशु से साफ के हैं करें जो पूरी तरह फेस साफ हो जाए तो इसका स्टेप नंबर सेक्स अपलाई करें जो विटामिन सी सिरम है जो आप फेस पे स्प्रे करेंगे दो से तीन बार और उसको ऐसे ही छोड़ देंगे यह बात में भी आप रात में यूज कर सकते हैं फेस के लिए इसको पूरे फेस पे अपलाई करें और 5-10 मिंट सूकने दें यह फेशियल ड्राय स्किन पे बहुत अच्छा जाता है क्योंकि इसमें सक्रब नहीं है जो सक्रब स्किन को ड्राय करता है सिरम फेशियल स्किन को ग्लो और विटामिन देते हैं यह हमारा ब्लॉसम कोचड का विटामिन सी फेशिल था जो कम्प्लीट हो गया है आपको हमारी यह वीडियो कैसे लगी अगर अच्छी लगी तो प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए टेक कियर बाइबाई